एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर के बारे में। एक थे हमारे रूसो, ठीक है, रूसो, इनके बारे में आज पढ़ेंगे। इनका पूरा नाम था जे जे रूसो, ठीक है। एक मिनट का टाइम दीजिएगा, एक मिनट, थोड़ा मैं चीज़ें फिक्स कर दूँ, एक मिनट। चलिए अब ठीक है, जे जे रूसो के बारे में आज बात करेंगे। जैसे कि मैकियावेली हमने पढ़ लिया था, थॉमस हॉब्स हमने पढ़ लिया था, जॉन लॉक पढ़ लिया था, आज बारी है जे जे रूसो की। जे जे रूसो के बारे में बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था सतारह सौ बारह में, जो स्विट्जरलैंड है वहां पे इनका जन्म हुआ था, ठीक है। फिर इनके बारे में एक और चीज आप याद रख लीजिएगा, इन्हें रोमांटिक विचारक कहा जाता है, रोमांटिक विचारक विचारक, ठीक है, ये चीज याद रखिए। मतलब रोमांटिक विचारक इस इन्हें क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनके जो विचार थे आ, उनमें अधिक नैतिकता थी, आदर्शवादी उनके विचार थे, ठीक है, इसीलिए इन्हें क्या आ, मतलब इसीलिए इन्हें रोमांटिक विचारक कहा गया, क्योंकि आ, जिसे कहते हैं नैतिकतावादी विचारों और आदर्श आदर्शवादी विचारों के आधार पे इन्होंने क्या किया, समाज को बदलने का क्या किया, प्रयत्न किया, जिस कारण से इन्हें रोमांटिक विचारक की संज्ञा दी जाती है। फिर रूसो के बारे में एक और चीज़ आप याद रख लीजिएगा, साउंड की प्रॉब्लम में भी आज आपको होगी, लेकिन मैनेज करना सीख लीजिए, ठीक है। और इनकी एक किताब थी discourses on inequality, discourse on inequality, ये इनकी एक किताब थी, और याद रख लीजिएगा सतारह सौ चौवन, ठीक है, सेवनटीन फिफ्टी फोर को। इस किताब में इन्होंने जो है पहली बार समानता की जो संकल्पना थी उसको क्या दिया, स्थान दिया। समानता की जो संकल्पना थी वो सबसे पहले रूसो ने डिस्कोर्सेज ऑन इनइक्वालिटी में क्या की थी, शामिल की थी समानता की संकल्पना, ठीक है।
इसमें किसकी बात की? सबसे पहली बार रूसो ने समानता की बात की थी, समानता की बात की, लेकिन इन्होंने जो है नारी को मतलब जो समान अधिकारों की बात नहीं की थी। ये चीज हम बाद में भी पढ़ेंगे। चलिए, एक एक महाशय है सेवाई, मैकियावेली के बारे में इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था, ये वही सेवाएं हैं जिन्होंने मैकियावेली के बारे में कहा था कि मैकियावेली का जन्म अगर कुछ वर्षों बाद और होता तो क्या होता, उनके विचार कुछ अलग होते। ये वही सेवाइन है जिन्होंने थॉमस हॉब्स के बारे में कहा था कि जो थॉमस हॉब्स की संप्रभुता है वो कैसी है, काल्पनिक निगम है। तो इसी सेवाइन ने रूसो के बारे में कहा था कि रूसो ने जो है आधुनिक युग में पहली बार समुदाय की मान्यता को क्या कर दिया था, पुनर्जीवित कर दिया था। समुदाय की मान्यता को पुनर्जीवित कर दिया था। किसने कहा था? सेवाई ने कहा था कि रूसो ने आधुनिक युग में पहली बार समुदाय की मान्यता को पुनर्जीवित कर दिया था। फिर रूसो ही थे जिन्होंने प्रत्यक्ष जो प्रजातंत्र है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, उसकी स्थापना की थी, उसका समर्थन किया था। प्रत्यक्ष लोकतंत्र रूसो में याद रखिएगा। फिर राष्ट्रवाद की संकल्पना, जो राष्ट्रवादी संकल्पना है, राष्ट्रवाद की संकल्पना, ये भी रूसो का जन्मदाता रूसो को कहा जाता है, संकल्पना, ठीक है। फिर रूसो ने एक और चीज रूसो में याद लिखिएगा, पहले बता देना चाहता है, लेकिन नागरिक धर्म की इन्होंने बात कही, सिविल रिलीजन, नागरिक धर्म की इन्होंने क्या की थी, बात की थी। और रूसो ने एक चीज कही थी, लिख लीजिएगा, रूसो का कथन है जो इम्पोर्टेंट है, मे बी आपको याद रखना चाहिए। रूसो ने कहा था कि जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो पतित प्राणी है। बुद्धिमान व्यक्ति एक पतित प्राणी है, बुद्धिमान व्यक्ति एक पतित प्राणी है, ये इन्होंने कहा था। चलिए, एक चीज मैंने जब आपको प्रियम्बल बताई थी, प्रस्तावना बताई थी, वहां पे मैंने आपको बताया था कि रूसो ने एक किताब लिखी है सोशल कॉन्ट्रैक्ट। देख लेना, अगर जिन्होंने लेक्चर देखा होगा वो यहाँ पे रिलेट कर पाएंगे। सोशल कॉन्ट्रैक्ट, सोशल कॉन्ट्रैक्ट में रूसो ने कहा था, आपने शायद पहले भी सुना होगा कि मनुष्य क्या है, स्वतंत्र है, लेकिन वो सर्वत्र जंजीरों से जकड़ा हुआ है, ये रूसो ने कहा था। यहाँ लिख देता हूँ कि मनुष्य स्वतंत्र जन्मा है लेकिन सर्वत्र जंजीरों में जकड़ा हुआ है, ये कहा था रूसो ने। और जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट की रचना की थी, the social contract पुस्तक है, सतारह सौ बासठ में इसकी रचना रूसो ने की थी। रूसो के बारे में और एक चीज़ आप याद रखिएगा, क्योंकि जिस पीछे हमने मैकियावेली पढ़ा, हॉब्स पढ़ा, लॉक पढ़ा, हॉब्स और लॉक ने क्या किया था, कहीं ना कहीं पे प्राकृतिक अधिकारों की बात की थी, प्राकृतिक अधिकारों की इन्होंने बात की थी। लेकिन रूसो ने प्राकृतिक अधिकारों की बात नहीं की, ठीक है। मतलब ऐसा माना जाता है कि रूसो के हाथों में पहुंचकर जो प्राकृतिक अधिकार है वो क्या हो गए, मर गए, ऐसा माना जाता है। बाकी एक और चीज़ रूसो के बारे में नीचे बता देता हूँ, चलिए याद रख लीजिएगा, ज़रूरी नहीं है पर फिर भी, कि जो रूसो है, रूसो को जैकोबिनवाद प्लस ब्लांकीवाद, ब्लांकीवाद का पिता कहा जाता है। ये चीज़ें क्या है, ये थोड़े क्लब थे, क्रांति करना इनका क्या था वहाँ पे उद्देश्य था, कोई हथियारों के साथ करना चाहता था। तो ये चीज़ें हैं जैकोनीवाद और ब्लांकीवाद, इसके बारे में डिटेल मत पढ़िएगा, इसके बारे में इतना ही याद रखिएगा कि जैको जैकोबिनवाद और ब्लांकीवाद का पिता किसको कहा जाता है, रूसो को कहा जाता है। फिर एक और भाई साहब आ जाते हैं, वेबर। वेबर ने कहा था कि जो रूसो है वो तर्क का उत्साही दूत है, तर्क का उत्साही धर्मदूत वेबर ने कहा किसको, रूसो को कहा। बाकी मैंने बता दिया कि रोमांटिक बच्चा विचारक इन्हें कहा जाता है। बाकी रूसो ने जो है एक और चीज़ मतलब इम्पोर्टेंट है, इसको इम्पोर्टेंट करके चलिएगा, एग्जाम में आएगा नहीं आएगा ये उनके ऊपर डिपेंड है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट है। रूसो ने नारा लगाया कि प्रकृति की ओर लौट चलो, प्रकृति की ओर लौट चलो, प्रकृति की ओर लौट चलो का नारा रूसो ने दिया। इसका मतलब आप ये मत लीजिएगा कि प्रकृति की ओर लौट चलो का मतलब कि आप अपना जो मतलब सामान उठाइए और जंगलों की तरफ निकल पड़िए, प्रकृति की ओर निकल पड़िए। रूसो का ऐसा बिल्कुल भी आशय नहीं था। रूसो का आशय था कि आप ऐतिहासिक रूप में मत लौटिए, पर आप नैतिक रूप से प्रकृति में लौटिएगा, ठीक है, नैतिक रूप से वापस आइएगा। मतलब ऐसा नहीं आप प्रकृति की ओर अपना जो सामान लेकर चल पड़े। ऐतिहासिकता के आधार पे जो है लौटना बिल्कुल इसका अर्थ नहीं है। इसका अर्थ है नैतिक प्रवृत्तियों द्वारा जो आप अपना जीवन जी जीवन का क्या कीजिएगा, यापन कीजिएगा, ये इसका मतलब आप लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं।
ये हो गया। एक विचारक थे, उन्होंने क्या कहा था, नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा है। रूसो को चाइल्ड ऑफ नेचर कहा था। रूसो को चाइल्ड ऑफ नेचर कहा जाता है, यानी कि हिंदी में कहूँ तो प्रकृति का शिशु, ठीक है, प्रकृति का शिशु। ये मुझे अभी याद नहीं आ रहे हैं कि किन्होंने रूसो को चाइल्ड ऑफ नेचर, प्रकृति का शिशु कहा था, लेकिन जैसे ही याद आएगा मैं आपको बताऊंगा, या तो कमेंट में नीचे बता दूंगा बाद में, ठीक है। मैक्सी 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 मैक्सी, ठीक है, ये कहा था मैक्सी ने, ये चीज याद रख लीजिएगा, ठीक है। मैक्सी थे, मैक्सी ने कहा कि जो रूसो है वो प्रकृति का शिशु है। रूसो ने अपने विचारों में समानता के विचार का जो है समर्थन किया, समानता के विचार का समर्थन इन्होंने किया। और जो महिलाएं हैं, महिलाओं के लिए समान शिक्षा का समर्थन नहीं किया, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। समानता के विचार का समर्थन रूसो ने किया, लेकिन महिलाओं के लिए समान शिक्षा का समर्थन रूसो नहीं करते हैं। और जो हमने सोवरनिटी पढ़ी थी, जॉन लॉक की जो हमने संप्रभुता पढ़ी थी, उसके बाद अब हम रूसो की, रूसो ने भी संप्रभुता के बारे में कहा। जिस तरह से जॉन लॉक ने जो है मतलब इन्होंने क्या किया, संप्रभुता पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाए थे, उसी प्रकार रूसो भी क्या करते हैं, संप्रभुता को सभी प्रकार के प्रतिबंधों से मुक्त मानते हैं। और यहाँ पे वो आएगी जो हमने प्रेम्बल में पढ़ी थी, स्पेलिंग क्या होगी लिख लीजिएगा, पॉपुलर सोवरेनिटी, संप्रभुता हिंदी में लिख देता हूँ, इसको हिंदी में लिखेंगे लोकप्रिय संप्रभुता की इन्होंने बात की थी, ठीक है। पढ़ा था प्रस्तावना में, एक बार आप वापिस जाके देख लीजिएगा। पॉपुलर सोवरेनिटी की बात रूसो करते हैं। इन्होंने जो है दो प्रकार की इच्छाओं का क्या किया, इन्होंने कहा कि मनुष्य में जो है दो प्रकार की इच्छाएं होती हैं।
मनुष्य में दो प्रकार की इच्छाएं होती हैं। हिंदी वाले यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में ही बताऊंगा। एक है आपकी रियल will, will का मतलब इच्छा, ठीक है। दूसरा होती है आपकी एक्चुअल will, दूसरी आपकी एक्चुअल will. Real will मतलब मान के चलिए, रियल will में आएगा आप अपने स्वार्थ के बारे में नहीं सोचते हो, यानी कि आप सोचते हो समुदाय के बारे में, समुदाय के कल्याण की आप इच्छा रख रहे हो, तो आपके अंदर क्या है, समुदाय के कल्याण की इच्छा अगर आप रख रहे हैं तो आपके अंदर रियल will है। अगर आप स्वार्थी हैं, स्वार्थपूर्ण इच्छा अगर आपके पास है तो आपके अंदर कैसी विल है, एक्चुअल will आपके अंदर है दोस्तों, ठीक है। और जो आपका रियल will है, रियल will वो ही आपकी क्या है, सामान्य इच्छा है, सामान्य इच्छा है, ये आपकी सामान्य इच्छा होनी चाहिए, यही आपकी क्या है, जनरल will है। इच्छाओं के बारे में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, कोई मतलब ऐसे चांसेस नहीं है आएंगे नहीं आएंगे, लेकिन पढ़ना तो हमारा बनता है। तो यहीं पे एक प्रोफेसर हर्नशा है, हर्नशा, जिन्होंने प्रोफेसर हर्नशा ने मैकियावेली के बारे में कहा था कि मैकियावेली जो है राष्ट्र राज्य की अवधारणा का जनक है, ठीक है। तो इन्होंने रूसो के बारे में कहा कि लेवियाथन का लेवियाथन का कटा सिर ही क्या है, रूसो की समान इच्छा है, रूसो की सामान्य इच्छा है, रूसो की सामान्य इच्छा प्रोफेसर हर्नशा ने कहा था। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि लेवा लेवियाथन जो लिखी है बुक वो किस राइटर ने लिखी है लेवियाथन। स्वतंत्रता की इन्होंने बात की, ठीक है, रूसो ने। तो रूसो की स्वतंत्रता को सेवाइन ने विरोधाभासी स्वतंत्रता कहा था, विरोधाभासी स्वतंत्रता कहा था, विरोधाभासी स्वतंत्रता कहा था किसने, सेवाइन ने कहा था रूसो की स्वतंत्रता को विरोधाभासी। अब अगर क्या कहें इंग्लिश में कहें तो पैराडॉक्स, पैराडॉक्स ऑफ फ्रीडम, ये चीज़ याद रख लीजिएगा रूसो में। फिर मैंने बता दिया आपको जैकोबिनवाद और ब्लांकीवाद का पिता कहा जाता है। आ, फिर फांसीवाद का भी इनको पिता कहा जाता है।
रूसो के बारे में और चीज़ें आप थोड़ी सी लिख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा कि रूसो जो है प्रत्यक्ष जो लोकतंत्र होता है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र के जनक, चलिए का जनक लिख देता हूँ, का जनक इन्हें कहा जाता है। लेकिन इन्होंने क्या किया, प्रतिनिधिवादी, ठीक है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का समर्थन किया लेकिन प्रतिनिधिवादी जो लोकतंत्र है उसका खंडन किया। और लोकतंत्र के बारे में रूसो ने कहा था कि लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जो केवल ईश्वर, जो ईश्वर राज्य है, जो ईश्वर का राज्य है वहीं पे लागू हो सकता है। ठीक है, सारी चीजें होगी। अब रूसो के बारे में जो इसकी रूसो की किताबें हैं, कोई आपको नौ दस किताबें तो रूसो ने लिखी है, वो मैं आपको एक दिन सारा पी डी एफ प्रोवाइड करवा दूंगा, उसकी टेंशन मत लीजिएगा। जो किताबें किताबें हैं ना, जितने भी वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर हैं, जितने भी वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलोसफी में बुक्स में है, मेन मेन जो राइटर हैं उन्होंने जो लिखा वो मैं सारा आपको क्या कर दूंगा, एक पी डी एफ में बता दूंगा, या उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो हम बना लेंगे। बाकी रूसो के बारे में कुल मिलाकर निष्कर्ष कहें तो रूसो क्या है, लोकतंत्र का समर्थन किया है, पॉपुलर सोवरेनिटी की बात की है। रूसो रूसो जो है मान के चलिएगा लोकतंत्रवादी हैं कह सकते हैं, व्यक्तिवादी भी है, रूसो को व्यक्तिवादी भी कहा जा सकता है, समाजवादी भी उन्हें कहा जा सकता है और फांसीवादी भी उन्हें कहा जा सकता है। ठीक है, ये रूसो के बारे में थे। रूसो की किताबें जितनी होगी वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी इतनी सी चीज़ें हैं रूसो के बारे में, और डीपली आप पढ़ सकते हैं, किताबें खरीदिए, पर अब तो टाइम हो गया ना यार, जितना मिल रहा है फिलहाल उतने से गुजारा कर लीजिएगा। बाकी चलिए, थोड़ा सा साउंड का इशू होगा तो मैनेज कर लीजिएगा। ठीक है, बाय बाय।